Guys, this is Kamlesh Verma and I welcome you all in Arora IAS, and this is lecture number 5 of our Money and Capital Market, that is chapter number 6. ठीक है, चैप्टर नंबर 6। और पिछले लेक्चर में हमने स्टॉक एक्सचेंज की शुरुआत की थी, तो ये लेक्चर थोड़ा कंटिन्यूएशन में इसलिए हल्का सा रिवाइज करवा देता हूँ आपको चीज़ें फिर से एक बार। देखो, सबसे पहले हमने ये जाना था कि गवर्नमेंट कैसे मनी बोरो करती है। उसके सामने दो ऑप्शन है, जैसे कि हमने मनी मार्केट में डिस्कस किया था, दूसरा फिर हमने Capital Market में डिस्कस किया, जिसे हम बोलते हैं गिल्ट ए सिक्योरिटी या फिर जी सैक्स। ठीक है, वो सब ईजी चीज़ें थी, वो तो कंप्लीट हो गई थी। फिर जो टफ चीज़ आई वो थी हमारे सामने कि भैया जो कॉर्पोरेट हैं वो लोग कैसे बोरो करते हैं। ठीक है, कॉर्पोरेट कैसे बोरो करते हैं। कॉर्पोरेट के बोरो करने के सामने सबसे पहले तो अगर इन्वेस्टमेंट करनी तो उनके सामने तीन ऑप्शन रहते हैं। सबसे पहले तो ये रहता है कि भैया प्रॉफिट यूज़ कर लें, जो कि वो लोग यूज़ नहीं करेंगे। दूसरा आएगा आपके सामने कि भाई वो लोग अपने शेयर्स बेच दें, और तीसरा आता है डिबेंचर। तो डिबेंचर मैंने कंप्लीट कर दिया था पिछले लेक्चर में, तो आप उसको देख लीजिएगा। हमारा जो डिस्कशन होगा वो शेयर मार्केट में होगा, ठीक है, इसलिए मैं शेयर को थोड़ा सा कंटिन्यू रखता हूँ। शेयर में क्या होता है कि भैया आप जितने शेयर खरीदते हो उस परसेंट पे आप कंपनी के शेयर होल्डर बन जाते हो, आपको डिविडेंड मिलता है। ठीक है, वो सब चीज़ें मैंने लास्ट लेक्चर में डिस्कस की थी। उसके बाद जब मैंने अब इसके बाद हमारा डिस्कशन इस बात पे आया था कि भाई अगर फॉर एग्जांपल कि उस टाइम पे आपके पास पैसे थे, ठीक है, और आपने शेयर खरीद लिए किसी कंपनी के, मान लीजिए आपने Arora IAS के शेयर खरीद लिए उस टाइम पे आपके पास पैसे थे और मेरे पास पैसे नहीं थे तो मैं नहीं खरीद पाया, ठीक है। तो उसके बाद अगर मान लीजिए मुझे शेयर चाहिए Arora IAS के, लेकिन Arora IAS के अब शेयर जो है वो मार्केट में पूरी तरीके से बिक चुके हैं, लेकिन अब आपको पैसे की ज़रूरत पड़ी है, ठीक है, आपके मान लीजिए जो शेयर था वो पाँच साल बाद मैच्योर होने वाला था, अब आप देखिए मुझे ज़रूरत पड़ी है, तो अल्टीमेटली क्या होगा, मैं जाके उस शेयर को शेयर मार्केट में बेच दूंगा। क्या करूँगा, शेयर को शेयर मार्केट में बेच दूंगा और मैं वहाँ से Arora IAS के शेयर खरीद लूँगा, ठीक है। तो I think you are done with this. मैंने ये सब चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन की थी। और उसके बाद I went to the stock market कि भाई स्टॉक मार्केट क्या होता है, किस तरीके से स्टॉक मार्केट काम करता है, ये सब चीज़ें हमने डिटेल में डिस्कस की थी। बस मैंने हल्का सा रिवीजन करवाया जिस कि भैया आज हम आगे क्या कंटिन्यू करने वाले हैं। इसके बाद हमने कौन सा स्टॉक मार्केट चालू किया था, हमने स्टॉक मार्केट चालू किया था एनएससी, मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। इसकी शुरुआत की थी हमने एनएससी की, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, जिसको मैंने पढ़ा दिया था। और उसकी जो भी आ, मतलब एनएससी ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है, उसको अपन मेजर किससे करते हैं, उसके लिए एक इंडेक्स की ज़रूरत होती है। इंडेक्स मैंने आपको इन्फ्लेशन में पढ़ाया था, ठीक है, तो वहाँ से आप चेक करिएगा। तो इन्फ्लेशन यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट इन्फ्लेशन कौन सा है, निफ्टी फिफ्टी। निफ्टी फिफ्टी के बारे में मैंने आपको क्या बताया था कि भाई यहाँ पर जो भी टॉप फिफ्टी कंपनीज रहती है हर सेक्टर की, तो फॉर एग्जांपल आयरन स्टील में आप बात कर सकते हैं हमारे किसकी, टाटा साहब की, इसके बाद टेलीकॉम में बात करते हैं एयरटेल या फिर आप कह सकते हैं जियो की। अब इन सबको मतलब ये टॉप फिफ्टी कंपनीज़ का पूरा इंडेक्स बना लिया जाता है। जब ये टॉप फिफ्टी कंपनीज़ का इंडेक्स बन के तैयार हो जाता है तो उसके बाद ऐसा माना जाता है कि जब ये सारी टॉप की टॉप फिफ्टी कंपनीज ऊपर जाएंगी तो जो बाकी का जो सेक्टर है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर सर मान लीजिए हम एयरटेल बस रखते हैं, तो ऐसा माना जाएगा कि बीएसएनएल भी ऊपर जा रहा है जब एयरटेल ऊपर जा रहा है, उसके बाद माना जाएगा जियो भी ऊपर जा रहा है, तो ऐसा प्रिजम्पटिव अजम्पशन रहते हैं, ठीक है। और उसके हिसाब से ये मार्केट ऊपर बढ़ रहा है और मार्केट नीचे बढ़ रहा है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मान लीजिए सारी कंपनीज ऊपर जा रही है, सारी कंपनीज ऊपर जा रही है, तो सिंपल सी बात है भैया निफ्टी फिफ्टी बढ़ रहा है मतलब एनएससी बढ़ रहा है। इन शॉर्ट जो पूरा मार्केट है इंडिया में वो बढ़ रहा है, ठीक है। इन शॉर्ट जो मार्केट है इंडिया में वो बढ़ रहा है। समझ में आया? इस तरीके से मैंने आपको चीज़ बताई थी। उसी प्रकार से दूसरा जो हमारे सामने स्टॉक एक्सचेंज आता है उसको हम बोलते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। ये सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है पूरे एशिया में, नॉट जस्ट इन इंडिया, पूरे एशिया में सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जिसको आपने हर्षद मेहता में देखा होगा, ठीक है। इसकी जो स्टैब्लिशमेंट हुई थी वो 1875 में हुई थी, ठीक है। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया था सबसे ज़्यादा कंपनी रजिस्टर्ड कहाँ पर है? बीएसई में है, बिकॉज वो पुराना है। लेकिन वॉल्यूम ऑफ ट्रेड के मामले में एनएससी ने इसे पीछे छोड़ दिया है। वॉल्यूम ऑफ ट्रेड के मामले में एनएससी ने इसे पीछे छोड़ दिया, ये सेकंड नंबर पर आता है। अब इसका जो इंपॉर्टेंट इंडेक्स है उसका नाम है सेंसेक्स। क्या नाम है? सेंसेक्स। इसका नाम आपने सुना होगा हर्षद मेहता में भी। अब देखो इसमें भी क्या होगा, इसमें भी जो भी देखो निफ्टी फिफ्टी मतलब फिफ्टी कंपनी रजिस्टर्ड है। अब यहाँ पर भी ऐसी थर्टी कंपनी रजिस्टर्ड होंगी, हर फील्ड में, हर फील्ड की बेस्ट बेस्ट कंपनी होगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर वही सब टाटा साहब, ये वो जो इंपॉर्टेंट होगी। और जब ये स-, ये पूरी इंडेक्स जब ऊपर जाएगी तो ऐसा माना जाएगा मार्केट ऊपर जा रहा है। जब ये इंडेक्स, ये कंपनीज, अ, नीचे जाएंगी तो ऐसा माना जाएगा पूरा मार्केट नीचे जा रहा है। अब आप बोलेंगे मान लीजिए कुछ कंपनीज ऊपर जा रही है, कुछ कंपनी नीचे आ रही है, तो फिर उसका एवरेज लिया जाएगा, ठीक है, फिर उसका एवरेज लिया जाएगा। ओके, तो I think you are clear with this. Bombay stock exchange, NSE, BSE, ये सब चीज़ें हो गई। इन सब में फोकस मत करना, यूपीएससी एक भी क्वेश्चन पूछेगा। पिछली बार मैंने इसको समझाने में अप्रॉक्सीमेटली एक से दो लेक्चर ले डाले थे, बट क्वेश्चन आया नहीं, तो इसलिए इस बार I am not focusing on the curiosity part, ठीक है। जो क्यूरियसिटी है वो आपको वहीं और से निकालनी पड़ेगी। इस बार I am not going to waste your time, ठीक है। अब एक चीज़ और, ठीक है, एक चीज़ और, अभी हमारा जो शेयर मार्केट है वो ऊपर बढ़ रहा है, ठीक है। कोरोना के बाद से ही हमारा जो शेयर मार्केट है वो ऊपर बढ़ रहा है। लेकिन आप देखो indian economy के जो हालात हैं वो बहुत ही डाउनग्रेड होगी, मतलब जो हमारी जीडीपी वो कॉन्ट्रैक्ट कर गई है। अप्रॉक्सीमेटली आप कह सकते हैं लास्ट टू लास्ट वाले मंथ पर 27% नेगेटिव हो गई थी, ठीक है, और इस बार माइनस नाइन परसेंट के आसपास आ गई है, ठीक है। तो अल्टीमेटली आप कह सकते हैं कि भैया 3 गुना ज़्यादा फायदा हुआ है, बिकॉज इसके बाद आप कह सकते हैं 2 से 3 महीने बाद ये पॉजिटिव हो जाएगी और फिर दोबारा 6 से 7% वाली जो ग्रोथ रेट है उसको पकड़ लेगी, ठीक है। बट फिर भी एक क्वेश्चन यहाँ पर दिमाग में आता है कि शेयर मार्केट ऊपर जा रहा है और जो हमारी इकोनॉमी कहाँ नीचे जा रही है, ठीक है। तो जो कर्व बनता है उसको बोलते हैं के कर्व, इसको बोलते हैं के कर्व। के कर्व में क्या रहता है, के कर्व में एक सेक्टर ऊपर जा रहा है और जो, अ, दूसरे सेक्टर जो है नीचे जा रहे हैं। मतलब देखो इन शॉर्ट हम इसे सेक्टर के बेसिस में नहीं रहते, हम इसे मार्केट के बेसिस में ले रहे हैं, ठीक है। ये के कर्व हम यहाँ पर याद रखें, याद रखेंगे, इस बार न्यूज़ में भी था के कर्व कि भैया जो आपका शेयर मार्केट है वो ऊपर जा रहा है, लेकिन जो कंप्लीट indian economy है वो नीचे जा रही है, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि भैया आपका शेयर मार्केट ऊपर तब जाएगा जब आपका प्रोडक्शन बढ़ेगा, ठीक है। प्रोडक्शन बढ़ेगा तभी तो लोग सेंटीमेंट बढ़ेंगे, तभी तो प्रोडक्शन और वो शेयर मार्केट में पैसे आएंगे। तो अल्टीमेटली तब आपका, अ, शेयर मतलब कुछ ऐसा होना चाहिए, मतलब इकोनॉमी भी ऐसी जा रही है और शेयर मार्केट भी ऐसा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर उल्टा हो रहा है, हमारी इकोनॉमी नीचे जा रही है लेकिन जो शेयर मार्केट है वो ऊपर जा रहा है। तो इसको बोलते हैं के कर्व, इसको याद रखिएगा। अगर कोई भी आपको के कर्व पूछता है, जैसे फॉर एग्जांपल यूपीएससी में क्वेश्चन आता है कि K curve recently seen in news related to which of the following, तो दो तीन ऑप्शन दे देगा, for example share market and, uh, that means Indian economy, या फिर और भी बहुत सारे ऑप्शन होंगे। तो इसमें जो शेयर मार्केट indian economy होगा वो सही ऑप्शन होगा, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, इसको मत भूलिएगा, ओके।
चलिए अब हम आ जाते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ मार्केट में। देखो मैंने आपको बताया था कि दो टाइप के मार्केट होते हैं, एक होता है कौन सा, प्राइमरी मार्केट, और दूसरा होता है सेकेंडरी मार्केट, ठीक है। एक होता है प्राइमरी मार्केट, दूसरा होता है सेकेंडरी मार्केट। अभी किसका क्लासिफिकेशन है, किसका क्लासिफिकेशन है समझना है। देखो हमने सबसे पहले क्या पढ़ा कि मार्केट दो टाइप के होते हैं, शुरू से चालू करते हैं, ठीक है। Capital Market, ये मनी मार्केट हो गया और ये Capital Market हो गया। मनी मार्केट की हमने पूरी डिस्कशन कर ली है, तो वो आपको लेक्चर नंबर वन और टू में मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम Capital Market में आए, ठीक है। Capital Market का हमने अंडरस्टैंडिंग ली भैया Capital Market क्या होता है, फिर हमने सेबी के बारे में जाना। इसके बाद हमने ये देखा कि Capital Market में लोग शेयर कैसे इशू करते हैं, ठीक है। हमने देखा गवर्नमेंट कैसे इशू करती है और जो कॉर्पोरेट होते हैं वो कैसे इशू करते हैं, ठीक है। और जो शेयर मार्केट हमने पढ़ा वो एक्चुअली में सेकेंडरी मार्केट था, ठीक है। मैंने जो सेकेंडरी मार्केट का डिस्कशन है उसको कंप्लीट कर दिया है, थोड़ा सा और बचा है, एक दो चीज़ें वो और कंप्लीट करूँगा, उसके बाद शेयर मार्केट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो समय सेकेंडरी मार्केट क्या होता है, जहाँ पर आप दोबारा शेयर बेच सकते हैं, ठीक है। अब देखो प्राइमरी मार्केट क्या होता है ये समझो, फिर आपको शेयर मार्केट सेकेंडरी मार्केट समझ में आएगा। देखो प्राइमरी मार्केट वो मार्केट होता है जहाँ पर जो भी कंपनी रहती है पहली बार अपने शेयर रिलीज करती है, ठीक है, पहली बार अपने शेयर रिलीज करती है। फॉर एग्जाम्पल जो Arora IAS है, ठीक है, Arora IAS को मान लीजिए अगर अपने शेयर बेच के पैसे निकालने हैं तो डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में अपने जो शेयर को रजिस्टर नहीं करवा सकता भैया, पहले उन्हें प्राइमरी मार्केट में जाना पड़ेगा। पहले कहाँ जाना पड़ेगा उन्हें, प्राइमरी मार्केट में, ठीक है। प्राइमरी मार्केट वो मार्केट होता है जहाँ पर पहली बार कोई भी कंपनी अपने शेयर इशू करती है, समझ में आया। पहली बार जब कोई भी कंपनी अपने जो शेयर इशू करती है उसको बोलते हैं प्राइमरी मार्केट, ठीक है। अब इसमें आपके सामने तीन ऑप्शन रहते हैं, initial public offering, follow on public offering और राइट इशू। ये सब अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है, डोंट वरी। और उसके बाद जब एक बार आपके शेयर लिस्टेड हो गए, ठीक है, एक बार आपके शेयर लिस्टेड हो गए, उसके बाद आप अपने शेयर को स्टॉक मार्केट में डाल सकते हैं। उसके बाद अपने मार्केट को स्टॉक मार्केट में डाल सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल एनएससी, बीएससी, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ के रख लिया है, ठीक है। समझ में आया प्राइमरी मार्केट क्या होता है, सेकेंडरी मार्केट क्या होता है। प्राइमरी मार्केट जहाँ पर पहली बार शेयर इशू कर रहे हैं, सेकेंडरी मार्केट जहाँ पर शेयर आगे हम बढ़ा रहे हैं, मतलब एक बार प्राइमरी लिस्ट हो चुके हैं, सबके सामने आ चुके हैं, अब हम शेयर मार्केट में डालने वाले हैं, तो उसको बोलेंगे सेकेंडरी मार्केट, ठीक है। बहुत सिंपल शब्दों में समझो भाई, कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा, इसलिए मैं टेक्निकल सेंस में नहीं जा रहा हूँ। मैंने देखो डेफिनेशन भी यहाँ पर बड़ी सिंपल रखी है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा बहुत और पढ़ेंगे तो stay tuned, okay. And another thing, मैं सेकेंडरी मार्केट यहाँ पर लगभग कंप्लीट कर चुका हूँ, काफ़ी हद तक कंप्लीट कर चुका हूँ। जैसे स्टॉक एक्सचेंज ही है सेकेंडरी मार्केट, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, स्टॉक एक्सचेंज। और हमने स्टॉक एक्सचेंज में क्या क्या पढ़ा, एनएससी और बीएससी। और मैंने यहाँ पर कल आपको स्टॉक एक्सचेंज पूरा समझाया था किस तरीके से स्टॉक एक्सचेंज काम करता है, ठीक है। ये कंप्लीट स्टॉक एक्सचेंज मैंने आपको बताया था कि अगर पैसे की ज़रूरत है तो फिर मैं यहाँ पर अपने शेयर खरीद सकता हूँ, बेच सकता हूँ, तो एवरीथिंग आई हैव कवर्ड, ठीक है, एनएससी, बीएससी, तो मोस्ट ऑफ द जो पार्ट है सेकेंडरी मार्केट का हो चुका है। अब हम अपना फोकस डालेंगे प्राइमरी मार्केट में, ठीक है, हम अपना फोकस डालेंगे प्राइमरी मार्केट में। तो मैंने डेफिनेशन क्या बताई प्राइमरी मार्केट की, प्राइमरी मार्केट मतलब वो मार्केट जहाँ पर पहली बार शेयर इशू किए जाते हैं, ठीक है। तो जब पहली बार शेयर इशू किए जाते हैं तो उसको कह, कहा जाता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, आईपीओ। आपने नाम सुना होगा कि जो रिलायंस है वो अपने आईपीओ निकालने वाली है, अभी जो आईआरसीटीसी है उसके आईपीओ निकले और सबसे महँगे बिके, तो ये सब आप आईपीओ आईपीओ सुनते रहते होंगे। तो आईपीओ क्या होता है? आईपीओ मतलब जब पहली बार जो भी कंपनी अपने शेयर इशू करती है, ठीक है, वो याद रखना शेयर मार्केट में नहीं जाते हैं, वो प्राइमरी मार्केट में जाते हैं और जिस जो पहली बार इश्यूइंग होती है शेयर की, उसको हम बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। क्या बोलते हैं इसको? Initial public, initial public offering. अब आप प्रोसेस समझो कैसी होती है, ठीक है। मान लीजिए जो Arora IAS है उसको अपने शेयर इशू करने हैं, ठीक है, उन्हें पैसे की जरूरत है, तो डायरेक्टली भैया हम शेयर मार्केट में तो जा नहीं सकते बिकॉज वो ऑप्शन हमारे पास ओपन ही नहीं है। पहले तो आपको प्राइमरी मार्केट पे ही जाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप शेयर मार्केट पे जा सकते हो। तो हम क्या करेंगे, जाएंगे एक मर्चेंट बैंकिंग कंपनी के पास, ठीक है, मर्चेंट बैंकिंग कंपनी के पास और इन्वेस्टमेंट कंपनी, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा आगे बताऊंगा, बाद में बताऊंगा, अभी नहीं, बट इसके पास हम जाएंगे, ठीक है। अब ये जो कंपनी है ये क्या करेगी, Arora IAS की जो हेल्थ है, ठीक है, Arora IAS की हेल्थ है उसको मेजर करेगी, मतलब देखेगी कि भैया इनकी कंपनी में कितना प्रॉफिट है, कितना ये लोग लॉस पे चल रहे हैं, कितना ये लोग सेलिंग कर रहे हैं, कितने स्टूडेंट के साथ जुड़े हुए हैं, तो उसके बेसिस पे वो आपकी कंपनी की वैल्यू बताएगी, ठीक है, उसके बेसिस पे आपकी कंपनी की वैल्यू बताएगी। समझ में आया? जैसे फॉर एग्जांपल कि वो बता दे कि आपकी कंपनी दस हज़ार करोड़ की है, पचास हज़ार करोड़ की है, मतलब वो अपने हिसाब से मर्चेंट बैंकिंग कंपनी ये सब चीज़ें एनालाइज करेगी और क्या बताएगी, आपकी कंपनी की वैल्यू बताएगी। अब उसके बाद हम एक सेबी को एक एप्लीकेशन लिखेंगे, ठीक है, सेबी को हम एक एप्लीकेशन लिखेंगे, भैया मैं अपनी कंपनी के शेयर रिलीज़ करना चाहता हूँ तो आप मुझे इसके लिए परमिशन दे दो, तो सेबी परमिशन दे देगा, ठीक है। अब देखो क्या होगा, एक बार जब सेबी परमिशन हमें दे देगा, अब उसके बाद क्या होगा, हर जगह एडवर्टीजमेंट चलाए जाएंगे कि भैया Arora IAS अपने शेयर निकालने वाला है, Arora IAS अपने शेयर निकालने वाला है, तो अब बहुत सारे इन्वेस्टर बाय करना चालू कर देंगे, ठीक है, बहुत सारे इन्वेस्टर बाय करना चालू कर देंगे। और जब वो शेयर बिक जाएंगे, ठीक है, कंप्लीट हो जाएगा, तो उसके बाद एक डेट डिसाइड की जाएगी और जो Arora IAS है उसको स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट कर दिया जाएगा। अब उसके एक्सचेंज पूरे मास लेवल पे, आप कह सकते हैं पब्लिक लेवल पे अवेलेबल रहेंगे सबके पास। समझ में आया? तो ये पूरी प्रोसेस होती है कि इस तरीके से जो कंपनी स्टॉक मार्केट में आती है। फिर से एक बार बताता हूँ, मान लो Arora IAS को अपने शेयर बेच के पैसे निकालने हैं, तो शेयर मार्केट तो जा नहीं सकते डायरेक्ट, ठीक है, तो शेयर मार्केट वाला ऑप्शन हो गया खत्म। सबसे पहले हमें कहाँ जाना पड़ेगा, प्राइमरी मार्केट में जाना पड़ेगा, ठीक है। प्राइमरी मार्केट में जाने से पहले हमें जाना पड़ेगा एक इन्वेस्टमेंट कंपनी के पास, मर्चेंट बैंक कंपनी के पास, वो हमारी कंपनी की वैल्यू बताएगी। मान लो उसने बताया दस हज़ार करोड़। अब उसके बाद हम भेजेंगे सेबी को एक लेटर, सेबी उसमें हमें परमिशन दे देगी कि भैया हाँ भैया आप लोग लिस्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं हमें। अब उसके बाद एडवर्टीजमेंट चलाया जाएगा और एक दिन डिसाइड किया जाएगा कि भैया इस टाइम पे आपको ये शेयर बेचे जाएंगे, तो सब लोग यहाँ पर आके खरीद लेंगे। अब जब सारे शेयर बिक जाएंगे तो उसके बाद सेबी आपको डेट देगा कि भैया आप इस दिन अपनी कंपनी स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर करवा लो, और एक बार आप रजिस्टर करवा लो उसके बाद आप कब जब भी चाहो तो स्टॉक एक्सचेंज में अपने शेयर इशू कर सकते हो, ठीक है। तो ये पूरी प्रोसेस होती है, ठीक है, ये पूरी प्रोसेस होती है। समझ में आई? अच्छा लगा? वेल एंड गुड, ओके, ठीक है। अब देखो आगे समझो। अब देखो क्या होता है, कई बार कुछ कंपनीज के आपने शेयर देखोगे बहुत ज़्यादा ओवर सब्सक्राइब हो जाते हैं, मतलब डिमांड ज़्यादा रहती है, सप्लाई कम रहती है। फॉर एग्जांपल किसी कंपनी ने सिर्फ सौ शेयर निकाले और मांगने वाले एक हज़ार लोग हैं, ठीक है, तो इन शेयर को हम कहते हैं कि they these share are over subscribed share, ठीक है। और जब ये डिमांड पंद्रह परसेंट से ऊपर बढ़ जाती है, मान लो आपने सौ निकाले लेकिन डिमांड करने वाले एक सौ पंद्रह है, तो मतलब पंद्रह परसेंट की डिमांड बढ़ गई है ना, तो इन शेयर को हम ग्रीन शू ऑप्शन कहते हैं, मतलब ग्रीन शू ऑप्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रीन शू ऑप्शन। फिर समझने की कोशिश करो, देखो किसी भी कंपनी ने अपनी आईपीओ रिलीज की, मतलब इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, ठीक है, उसने मान लो सौ शेयर रिलीज किए, अब लेकिन डिमांड कितने की है, एक सौ पंद्रह की, तो अगर पंद्रह परसेंट से ऊपर डिमांड होती है, ठीक है, पंद्रह ऊपर, पंद्रह परसेंट से ऊपर डिमांड होती है, तो अब कंपनी क्या करेगी, एक्स्ट्रा शेयर रिलीज करेगी और उस ऑप्शन को हम ग्रीन शू ऑप्शन कहते हैं। क्या कहते हैं, green shoe option, green shoe option, ठीक है, समझ में आया। लेकिन एक कंडीशन ऐसी भी आ सकती है कि भैया किसी ने अपने शेयर रिलीज किए और उस कंपनी के शेयर को किसी ने नहीं खरीदा, तब क्या होगा? हाँ, अब तब पूरी बात आएगी मर्चेंट बैंक के ऊपर, ठीक है। मर्चेंट बैंक नहीं बताना भैया आपकी कंपनी की कितनी वैल्यू है। Arora IAS कंपनी की वैल्यू टेन थाउजेंड करोड़ है, किसने बताया था? अरोरा, मतलब that means merchant bank company से। तो भैया अब आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप हमारे सारे आईपीओ खरीदो, ठीक है, समझ में आया। और उस प्रोसेस को कहते हैं लीड बैंक, ठीक है, मतलब जब ये मर्चेंट बैंक है, जब हमारे शेयर खरीदेगी तो हम उसको लीड बैंक कहेंगे। तो याद रखना एक लीड बैंक स्कीम भी है, तो उसको इससे कंफ्यूज मत करना, इसलिए मैंने यहाँ पर रेड में हाईलाइट किया है। क्या रेड, रेड में हाईलाइट किया है। समझ में आ गई पूरी प्रोसेस कि किस तरीके से शेयर निकाले जाते हैं प्राइमरी मार्केट में और फिर किस तरीके से पूरी प्रोसेस होती है, ठीक है। सेकेंडरी मार्केट भी समझ में आ गया है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन और है, फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग और राइट इशू, ठीक है, follow on public offering और राइट इशू। देखो जब शुरू शुरू में कोई भी कंपनी आती है ना तो उसकी प्रॉब्लम ये रहती है कि जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो गई है कंपनी, मान लो आप सेबी ने डेट दे दी है और आपने स्टॉक मार्केट में जो भी हमारी कंपनी थी उसको लिस्ट कर दिया है, लेकिन अब प्रॉब्लम यहाँ पर ये आ जाती है कि भाई अभी तक हमारी कंपनी इतनी पॉपुलर नहीं है कि कोई भी हमारे शेयर खरीद ले, वो मुश्किल से पंद्रह रुपये के मिलेंगे, बीस रुपये के मिलेंगे, तो अल्टीमेटली हमें कुछ खास फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। तो मान लो अब Arora IAS की ऐसी कंडीशन है, मान लो कि कुछ खास अभी फेमस नहीं हुए हम लोग, तो कोई शेयर खरीदना नहीं चाहता। एक बार तो हमने अपने शेयर बेच के पैसे निकाल लिए, ठीक है, लेकिन हमें पता है कि शेयर मार्केट में अभी हमारे हमारे शेयर कोई नहीं खरीदेगा बिकॉज हमें कोई खास जानता नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, दोबारा Arora IAS कहाँ जाएगा, प्राइमरी मार्केट में, ठीक है, लेकिन अब आईपीओ इशू नहीं करेगा, जो पहले के कस्टमर थे, ठीक है, जो पहले के कस्टमर थे उन्हीं को बोलेगा कि भैया we are offering you our shares on discounted price, on discounted price, तो आप इनको खरीद लो, ठीक है, ऑन डिस्काउंटेड प्राइस आप इनको खरीद लो। समझ में आया कि, समझ में आया कि जो पहले खरीद चुके हैं, ठीक है, पहले खरीद चुके हैं प्राइमरी मार्केट में, उन्हीं को हम दोबारा बेचने की कोशिश करेंगे, तो इसको कहा जाता है फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग, ठीक है, फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग। समझ में इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग क्या होता है और फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग क्या होता है, ठीक है। I think you are clear with it. इसके बाद इस बार न्यूज़ में एक टॉपिक था जिसका नाम है development financial institution. Development financial institution याद रखना, यहाँ पर रटना मतलब रटने के लिए चीज़ें ज़्यादा हैं और समझाने के लिए चीज़ें कम हैं, तो आपको चीज़ें रटनी पड़ेंगी, मतलब मैं इसमें कुछ खास आपकी हेल्प नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। अब चालू करते हैं डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में। आपने सुना होगा कि इस बार जो निर्मला सीतारमन है, जो हमारी ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर है, उन्होंने अनाउंस किया था कि India is going to launch some of the development financial institution. तो ये डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होते हैं? देखो, ये आप कह सकते हैं कुछ इस टाइप के बैंक्स होते हैं, ठीक है, ये कुछ इस टाइप के बैंक्स होते हैं जो कि आप कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म फाइनेंसेस प्रोवाइड करते हैं, लॉन्ग टर्म फाइनेंसेस प्रोवाइड करते हैं। देखो आप, अब आप बोलोगे भैया लॉन्ग टर्म फाइनेंस तो बैंक भी प्रोवाइड कर सकते हैं, तो वो क्यों नहीं करते? देखो यहाँ long term finances bank provide नहीं कर सकते, क्यों? आप समझने की कोशिश करो। ये देखो, ये हमारे बैंक्स हैं, ठीक है। अब देखो बैंक्स में जो कस्टमर डिपॉजिट करते हैं पैसे मैक्सिमम टू मैक्सिमम सात ईयर के लिए करते हैं। अगर एफडी भी करेंगे सात साल की करेंगे, उससे ऊपर की नहीं करते हैं, ठीक है, या मान लो दस साल की करते हैं। लेकिन जब कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट रहता है, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट रहता है, तो मिनिमम अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह ईयर्स की आ, मतलब उसको पैसे चाहिए रहते हैं, उसको पंद्रह ईयर्स के लिए पैसे चाहिए रहते हैं। तो अगर मान लो बैंक इन लोग को पैसे दे भी देती है, अब आप सोचो दस साल के बाद यहाँ पर बंदा अपने पैसे निकालने आएगा तो बैंक इनको पैसे कैसे रिटर्न करेगी, ठीक है। तो इसलिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम पैसे बैंक कितने दे सकते हैं, दस साल के लिए। अब उसके बाद जब यहाँ पर इनको पाँच साल की एक्स्ट्रा फंडिंग नहीं मिलती तो ये प्रोजेक्ट रुक जाते हैं और जो इतना अच्छा काम चल रहा था स्टॉल हो जाता है, ठीक है। तो अल्टीमेटली जो बैंक्स हैं वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट की जो नीड्स हैं वो पूरी नहीं कर सकते हैं। तो उसके लिए जो इंस्टीट्यूशन लाए गए हैं, ठीक है, जो इंस्टीट्यूशन बनाया गया है एक लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन, जिसको हम कहते हैं डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ठीक है। मतलब लॉन्ग टर्म के लिए कह सकते हैं पंद्रह साल, बीस साल, इन सब के लिए जो दैट मीन्स फंडिंग की जाती है, ठीक है, जिन बैंक के द्वारा, उसको हम डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कहते हैं। क्या कहते हैं? D F I, development financial institution, ठीक है। और ये मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखेंगे ये नेशनल गवर्नमेंट के द्वारा ओन किए जाते हैं, मतलब जो भी गवर्नमेंट रहती है वही इनको डायरेक्ट बनाती है। जैसे फॉर एग्जांपल शुरू शुरू में एक आई डी बी आई नाम का डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन था, ठीक है, industrial development board of something कुछ ऐसा नाम था, मतलब ये स्पेशली इंडस्ट्रीज़ के लिए था, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ के लिए था। लेकिन जब इसकी लॉसेस बहुत ज़्यादा होने लगे बिकॉज पैसे वापस नहीं आ रहे, तो गवर्नमेंट ने इसको फिर बैंक में कन्वर्ट कर दिया। इसको क्या किया, बैंक में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। समझ में आया डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होता है? ऐसे इंस्टीट्यूशन, ऐसे बैंक जो कि लॉन्ग टर्म के लिए फाइनेंसिंग करते हैं, उनको हम डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कहते हैं। And most of the time they are owned by national government, they are owned by national government. और याद रखना, अब नेशनल गवर्नमेंट के द्वारा ओन कर रहे हैं मतलब इसका मतलब ये नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ नेशनल गवर्नमेंट इनको पैसा देगी, नेशनल गवर्नमेंट मतलब जो भी गवर्नमेंट उनको पैसा देगी, ऐसा नहीं है। ये लोग बाहर से भी पैसे रेस कर सकते हैं, इंटरनेशनल मार्केट से भी पैसे लोग लेके आ सकते हैं, ठीक है, इंटरनेशनल मार्केट से भी पैसे लेके आ सकते हैं। अब देखो हम इंडिया में इसकी इवोल्यूशन देखते हैं, मतलब कैसे ओरिजिन हुआ था इंडिया में। देखो आप सब जानते हैं कि जब नेहरू जी आए तो उनका सिंपल सा प्लान था कि भाई <clears throat> हमें तो इंडिया को इंडस्ट्रियल कंट्री बनानी है, जो बाकी जो ऐसी वर्ल्ड लेवल की कंट्री है, इंडस्ट्रियल कंट्री है, तो इंडस्ट्रियल कंट्री बनानी है, ओके। तो उसके लिए क्या किया गया, पहली डी एफ आई उन्होंने 1948 में स्टैब्लिश कर दी थी, ठीक है, जिसका नाम था industrial financial corporation of India, I F C, ठीक है। उसके बाद और भी बहुत सारे आप कह सकते हैं डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बनाया गया, for example I D B I, U T I, Exim bank, SIDBI, N H B, I F C L, NABARD, जिसमें से आप ये जो ये ब्लू वाले कलर के देख रहे हैं, जो भी ग्रीन कलर है, तो दे आर स्टिल वर्किंग। और बाकी जो है या तो वो लोग कन्वर्ट हो गए हैं बैंकिंग में या फिर उनको बंद कर दिया गया है, ठीक है। अब मैंने आपको बताया बंद क्यों कर दिया गया, बिकॉज नरसिम्हम साहब की रिपोर्ट थी कि भैया ये लोग कुछ खास प्रॉफिट नहीं बना पा रहे हैं, उनका कुछ खास एडवांटेज भी नहीं हो रहा है इकोनॉमी में, तो आप इनको बंद कर दो। जैसे फॉर एग्जाम्पल जो आई डी बी आई एक डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हुआ करता था, इसको कन्वर्ट कर दिया गया आई डी बी आई बैंक में, इसको कन्वर्ट कर दिया गया आई डी बी आई बैंक में, ठीक है। अब देखो ये जो हमारे जो भी आ, कह सकते हैं जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, ठीक है, अब इनको आप क्लासीफाई कर सकते हैं, ठीक है। किस तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं, या तो ये किसी सेक्टर को सपोर्ट कर रहे होंगे। देखो सिंपल सी बात है कि हर सेक्टर में डिफरेंट डिफरेंट नीड होती है। फॉर एग्जांपल जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसमें मैक्सिमम नीड होती है, आपको सेक्टर में ऐसी नीड नहीं होती है। अब एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए अलग नीड होती है, तो उसके हिसाब से एक अलग अलग टाइप के डीएफआई बनाए जाते हैं, डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं सेक्टर स्पेसिफिक कौन कौन से हो सकते हैं, एनएचबी हाउसिंग के लिए बनाया गया, एग्जिम बैंक इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए बनाया गया। उसी प्रकार से फिर इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन होते हैं, मतलब जहाँ पर आप लंबे टाइम तक पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हैं, जहाँ तक जहाँ पर आप लंबे टाइम तक पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हो गया L I C, G I C, U T I, ठीक है, समझ में आया। ये सब जो L I C, G I C, U T I सब पता है ना, ये एल आई सी क्या होता है, इसमें आप लंबे समय के लिए पैसों को इन्वेस्ट करते हैं, फॉर एग्जाम्पल पच्चीस सालों के लिए, दस सालों के लिए, पंद्रह सालों के लिए। तो ये भी हम आप कह सकते हैं डी एफ आई का पार्ट है, बिकॉज इनका जो मैक्सिमम पैसा रहता है एल आई सी फंड का, पेंशन फंड का, ये सब कहाँ जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड में ही जाता है, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ही जाता है। बैंक वाले बिकॉज पैसे इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के लिए नहीं देते हैं, ठीक है। तो सेक्टर स्पेसिफिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं और इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन होते हैं, ठीक है। अब आखिरी हम देख लेते हैं इसके एडवांटेज क्या होते हैं। देखो इसका एडवांटेज, सबसे पहला एडवांटेज तो ये होता है कि भाई अब सिंपल सी बात है, जब इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को ज़्यादा ज़्यादा लोन मिलेगा तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, तो सबसे पहला फ़ायदा तो ये होता है, ठीक है। अब इसके बाद दूसरा आप कह सकते हैं लॉन्ग टर्म फाइनेंसेस जो कंपनी को अवेलेबल नहीं होते वो अवेलेबल होना चालू हो जाते हैं। जब ज़्यादा क्रेडिट मिलता है तो हमारे यहाँ पर हाउसिंग प्रोजेक्ट और इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ना चालू हो जाते हैं, ठीक है। और अल्टीमेटली जो निर्मला सीतारमन ने कहा था कि ये जो स्टेप था गवर्नमेंट का कि भाई ये डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बंद कर देना, ये इंडिया के लिए ज़्यादा लॉस प्रूवन रहा है। तो ultimately we are going to reopen the development financial institution as soon as possible, ठीक है। तो ये कुछ एडवांटेज थे, मतलब मैक्सिमम एडवांटेज यही कह सकते हो कि भैया ग्रोथ और आप कह सकते हैं लॉन्ग टर्म फाइनेंसेस अवेलेबल हो जाते हैं, ठीक है। दो ही में आप इसको चीज़ें रखिएगा, ठीक है। अब इसका एक लॉस भी आप कह सकते हैं कि इसमें होता क्या है कि पॉलिटिकल एंगल ज़्यादा जाता है। पॉलिटिकल एंगल ज़्यादा जाता है मतलब ये रहता है कि भाई आ, मतलब ये लोग जो पॉलिटिशियन रहते हैं अपने बंदों को लोन दिलवा देते हैं, फिर लोन वापस नहीं आता, एनपीए बन जाता है, तो और प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है वो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। तो आई थिंक काफ़ी चीज़ें हमने आज के लिए पढ़ी। अब कल हम चालू करेंगे terms related to share market, और आई थिंक दो से तीन लेक्चर और लगेंगे और चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। लेकिन एक चीज़ याद रखना, यहाँ पर ज़्यादा रटने के लिए आप देखो, अब इसके बाद जैसे ही हमारा ये कंप्लीट होगा तो आप देखिए एंजल इन्वेस्टर है, फिर कुछ टर्म्स हैं, बस ज़्यादा कुछ नहीं, एफ पी आई है, मैक्सिमम हम बी ओ पी वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, मतलब कुछ खास पढ़ने के लिए पी एन नोट्स हैं, इम्पैक्ट्स हैं उसके, मतलब ये सब चीज़ें सिर्फ टर्म्स टर्म्स में बस है। मतलब जो चीज़ें थी शेयर मार्केट की समझाने वाली चीज़ें थी वो मैं एक्चुअली कंट्रोल मतलब कंप्लीट कर चुका हूँ, ठीक है। ये देखिए कुछ खास समझाने के लिए आगे है नहीं, ठीक है, फैक्ट्स ज़्यादा हैं और चीज़ें समझाने के लिए ख़त्म हो चुकी है। मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ, जो भी इकोनॉमी बची है, ठीक है, वो सिर्फ फैक्ट्स हैं। आप ये पीपीटीज़ को प्रिंट मान लीजिएगा, जब पीडीएफ मिलेगी उसको प्रिंट करके चीज़ें रटना चालू कर दीजिएगा, ठीक है। समझने के लिए कुछ खास है नहीं अब। Thank you and nice day friends.